हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने YouTube channel my best medicine review में। जैसे कि आप सबको पता है, इस चैनल में हम लोग कोई ना कोई न्यू मेडिसिन के बारे में आपको बताते हैं। तो आज भी हमारे पास एक न्यू मेडिसिन है। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में आंवला चूर्ण दिव्य फार्मास्यूटिकल कंपनी मतलब पतंजलि की ओर से है। तो मैं आपको बताऊंगा इसके बेनिफिट के बारे में, इसके यूजेस के क्या क्या है, आपको इसके यूज़ क्या किस जगह में आप कर सकते हैं, कैसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही कम टाइम में एक अच्छी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ, ठीक है। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें, ताकि साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलें। तो एक क्या है, मैं आपको जनरल इन्फॉर्मेशन पहले दे दूं। आंवला चूर्ण जो है पतंजलि को ओर से दवा बनाया गया है, पूरी तरह से हर्बल मेडिसिन है। इसमें जैसे कि आप देख सकते हो कोई मिलावट नहीं है, मतलब कोई दूसरा इंग्रेडिएंट नहीं है। सौ ग्राम की एक जो मेरे पास डब्बी है, बड़ी है, और इसकी जो एम आर पी है लगभग अभी अट्ठाईस से पैंतीस रुपये के आसपास। कोई भी दिव्य, दिव्य पतंजलि के स्टोर में मिल जाती है, ईजिली अवेलेबल, या फिर आप ऑनलाइन इसको परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। पहले मैं आपको बताऊंगा अभी इसके बेनिफिट के बारे में, क्या क्या इसके बेनिफिट है। विटामिन सी की कमी को ये पूरी तरह से कंप्लीट करता है, अगर ऐसा कुछ कमी है, ठीक है। और जैसे कि आपको पता है पतंजलि की ओर से हर एक आयुर्वेदिक मेडिसिन बनाया जाता है। तो मैं शुरू करता हूँ। आंवला चूर्ण आंवले से बनाया जाता है, विटामिन सी का एक बहुत ही रिच सोर्स है आपकी बॉडी के लिए। दिव्य फार्मेसी ने इसे अपने पाचन में सहायता करने के लिए, सिस्टम को डिसक्वालीफाई करने के लिए, सांस की समस्या से लड़ने में मदद करने के लिए और आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए इस चूर्ण को बनाया है। और आंवला की प्राकृतिक अच्छी होती है और विषाक्त पदार्थों से होने वाला नुकसान को ये ठीक करता है। इसमें एंटी-ऑक्सीडेंट गुण होता है जो शरीर को पोषण और कायाकल्प करता है। आंवला आपकी पाचन शक्ति को, डाइजेस्टिव सिस्टम को बढ़ाता है और कब्ज को कम करता है। आंवला एक ऐसा आयुर्वेदिक फल है जो आंखों की समस्या को दूर करता है। और अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, सफ़ेद हो रहे हैं, तब भी आप इसको ले सकते हैं और इसको बालों पर भी पेस्ट बनाकर अप्लाई कर सकते हैं। यह सर्दी ठीक करता है। आंवला हृदय के रोगों से लड़ने में और यूरिन की कोई समस्या है तो आप इस यह इससे को दूर करता है। ब्लड शुगर को कम करने में मदद करता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। आंवला में एंटी-ऑक्सीडेंट गुण होता है जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है, ठीक है। आंखों की इस कोई भी प्रॉब्लम है तब इसको ले सकते हैं। अगर आपके फेस पर बहुत ज़्यादा पिंपल्स आ रहे हैं, झुर्रियाँ पड़ रही है, तो आप इसको ले सकते हैं। इससे एक अलग चमक आपकी फेस पर ग्लोइंग दिखने को मिलेगा, ठीक है। और जैसे मैंने आपको बताया, ये इसके बेनिफिट है और इसके कोई ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप कोई पहले से मेडिसिन ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। और इसको आप गर्म पानी के साथ या शहद के साथ ले सकते हैं। सुबह खाली पेट ले तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। अगर जिसको एसिडिटी की प्रॉब्लम हो रही है बिल्कुल इसको ना ले तो ज़्यादा ही अच्छा है। तो ये था आंवला चूर्ण के बारे में। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एक न्यू मेडिसिन के साथ। धन्यवाद।